नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम ऐसी नौकरी की बात करेंगे जिसमें कि आप लाखों में कमा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि GOVERNMENT JOB से रिलेटेड अपडेट्स आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहें। दोस्तों, बहुत दिनों से जो भर्तियां हैं वो अखबारों में ही आ रही थीं, कोई भर्ती ऐसी नहीं थी जिसका ऑफिशियल विज्ञापन आए। तो दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए ऑफिशियल विज्ञापन वाली वीडियो लाया हूं। आप देख सकते हैं STENOGRAPHER सी एंड डी। अब बहुत सारे अभ्यर्थी हो सकता है वीडियो को यही छोड़ दें, वो ये सोचेंगे हमने तो स्टेनो सीखी ही नहीं है तो हम इस भर्ती के बारे में क्यों ज़्यादा जानें। मगर दोस्तों, इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। अगर आपने स्टेनो अभी तक नहीं सीखी है तो हो सकता है कि आज के बाद आप सीखना शुरू कर दें। दोस्तों, वैकेंसी है ये STENOGRAPHER ग्रेड सी और ग्रेड डी की 2020। आपको पता है कि अगले साल से जो स्टेनो की भर्ती है, जो एसएससी और रेलवे की भर्ती है, वो कौन कराएगा? सीईटी के थ्रू होंगी सारी भर्तियां। मगर ये जो एसएससी का जो सी एंड डी वाली जो भर्ती है, ये आप मान सकते हैं कि ये एसएससी के द्वारा ये आखिरी बार कराई जाएगी, जब इसमें प्री और मेंस दोनों ही जो हैं वो एसएससी करा रहा है। ठीक है दोस्तों, फॉर्म आवेदन के लिए स्टार्ट हो गए हैं 10 तारीख, यानी कि आज की तारीख से ही ये आवेदन आप कर सकते हैं और आखिरी डेट जो है वो 4/11 है। अगर आप इसके लिए आवेदन करना चाहें तो जल्दी ही कर देना दोस्तों, क्योंकि एसएससी का जो सर्वर है वो भी स्लो होने लगता है धीरे धीरे करके। एग्ज़ाम डेट के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों, एग्ज़ाम कब होगा, तो इसका होगा 29 मार्च 2021। अभी से डेट दे रखी है, अभी से आप तैयारी भी कर सकते हैं अगर आपकी तैयारी शून्य है, और स्टेनो भी सीख सकते हैं यदि आपकी स्टेनो शून्य है। और मैं आपको तरीका भी बताऊंगा कि कैसे आपको इसकी तैयारी करनी है। वैकेंसी के बारे में अभी डिटेल में नहीं बताया गया है। यह है दोस्तों कि जितनी भी सेंट्रल गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट होते हैं, वेरियस मिनिस्ट्रीज़ होती हैं, उनमें आपकी RECRUITMENT होगी और पद इसमें अच्छे खासे ही होंगे, समय आने पर पता चलेगा। जो दोस्तों रिलैक्सेशन है वो एस सी एस टी और आपको एज का तो मिलेगा ही। इसके अलावा फ़ीस इसमें एसएससी में ज़्यादा नहीं होती है, ये चीज़ अच्छी है एसएससी में, वरना कई डिपार्टमेंट तो ऐसे हैं जो कि इतनी ज़्यादा फ़ीस लेते हैं, एक एक हज़ार रुपये फ़ीस ले रहे हैं। अभी आपने देखा होगा विधान परिषद, Uttar Pradesh विधान परिषद में एक हज़ार रुपये फ़ीस जा रही है और प्री की अलग जा रही है, मेंस की अलग जा रही है, पता नहीं क्या चक्कर है। अब देखिए दोस्तों, एज लिमिट देख लेते हैं। STENOGRAPHER ग्रेड सी के लिए 18 से 30 वर्ष, ठीक है। स्टेनो ग्रेड डी के लिए 18 से 27, और जो कैटेगरी वाइज जो आपको एज में रिलैक्सेशन मिलेगा वो मिलेगा ही। एस सी एस टी को 5 साल, ओ बी सी को 3, दिव्यांगों को 10 साल, और ये आप देख सकते हैं यदि आप दिव्यांग ओ बी सी के हैं तो 13 और एस सी एस टी के हैं तो 15। ये पूरा आप डिटेल में देख लेना।
एक जानकारी और दे देता हूँ मैं दोस्तों कि यदि आप सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हैं, अनरिजर्व कैटेगरी को बिलोंग करते हैं, यानी कि जनरल कैटेगरी को बिलोंग करते हैं, तो आपको 40 साल तक का जो है एज में रिलैक्सेशन मिलेगा। तो ये भी बहुत अच्छी बात है। अभी मैं आपको पूरा इसका सिलेबस बताऊंगा कि किस तरीके से इसका सिलेबस है और किस तरीके से आपको इस परीक्षा की तैयारी करनी है। दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसके अंदर डिफरेंट मिनिस्ट्री हैं, तो इसमें सभी मिनिस्ट्री इसके अंदर जाते हैं। एजुकेशन अगर क्वालिफिकेशन की हम बात करें तो यहाँ पर जो है टेन प्लस टू मांगा गया है, यानी कि ट्वेल्थ होना चाहिए आपके पास, तो आप जो है इसके लिए एलिजिबल होंगे। और देखते हैं, मतलब टेन प्लस टू ग्रुप सी के लिए भी एलिजिबल है और ग्रुप डी के लिए भी एलिजिबल है। फ़ीस के बारे में जैसा कि मैंने आपको बताया मात्र सौ रुपये है। एस सी एस टी दिव्यांग इन लोगों के लिए और वुमेंस कैंडिडेट के लिए कोई फ़ीस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। सेंटर आप अपने अनुसार चुन सकते हैं, जहाँ पर भी आपको सेंटर चुनना हो। अभी हम देखते हैं कि स्कीम क्या है इस एग्ज़ाम की। ये जो एग्ज़ाम है दोस्तों, ये उन लोगों के लिए बहुत बढ़िया है जिन्हें मैथ नहीं आती या जिनकी मैथ वीक है बहुत ज़्यादा, क्योंकि इसके अंदर मैथ पूछी ही नहीं जा रही है। इसके अंदर क्या पूछा जा रहा है? जनरल इंटेलिजेंस, रीजनिंग। एसएससी की रीजनिंग ये मान लीजिए कि सभी एग्ज़ामों में सबसे हल्की होती है, चाहे फिर वो बैंकिंग के एग्ज़ाम लें, चाहे फिर वो रेलवे के लें। तो जनरल जो इंटेलिजेंस है, जो रीजनिंग है, इसमें आप 90% तक स्कोर कर सकते हैं। लोग हंड्रेड हंड्रेड परसेंट तक इसमें स्कोर करते हैं। जनरल अवेयरनेस की बात करें दोस्तों, 50 हैं और एसएससी का जो जीएस होता है वो इतना ज़्यादा टफ नहीं बनता है। अगर आपने अभी तक हमारे मॉक टेस्ट ना देखे हों, जो कि हमने अपने चैनल पे कराए थे, तो उन सभी के पीडीएफ प्रीति मैडम ने तैयार कर दिए हैं। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इन सब के आपको एक्सपेक्टेड क्वेश्चन मिल जाएंगे। सब में 1000 से अधिक मिलेंगे। ज्योग्राफी में हमने 1800 प्लस क्वेश्चन कराए हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा इंग्लिश, इंग्लिश में इसका काफ़ी रोल होने वाला है। अब काफ़ी लोग जो है इंग्लिश सोच के ही जो है कहेंगे हम नहीं डालेंगे, मगर दोस्तों यहाँ जो इंग्लिश है ना वो थोड़ी अलग है। इसमें आप ये मान लीजिए active passive direct indirect जो फ्री के नंबर होते हैं वो वाले क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। ग्रामर वाला पोर्शन बहुत ज़्यादा होता है इसके अंदर। ये मान लीजिए कि 60% पोर्शन तो सिर्फ अगर आप ग्रामर के रूल पढ़ के चले जाएं, भले ही आपको अंग्रेजी बोलने ना आती हो या और कुछ ना आता हो, तब भी आप ये कर देंगे। और बाकी जो है वो वोकेबलरी सेक्शन होता है। वोकेबलरी में भी एसएससी में ज़्यादातर ये देखा गया है कि जो लास्ट 10-15 साल का है वो वहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रिपीट होते हैं, ठीक है। तो इंग्लिश आप वहाँ से कर सकते हैं। और निगेटिव मार्किंग जो है दोस्तों, इसके अंदर निगेटिव मार्किंग एक बटा चार होती है, वो एसएससी की सभी परीक्षाओं में यही होती है।
तो ये तो रहा सिलेबस, इसके अलावा आपकी होगी स्टेनो। अब दोस्तों मैंने जो बात बताई थी आपको कि आप लाखों में कमा पाएंगे, तो वो कैसे कमा पाएंगे लाखों में? क्योंकि जो ग्रुप डी है, ग्रेड डी है, उसका 2400 ग्रेड पे होता है और जो सी है उसका 4600 ग्रेड पे होता है। ठीक है, 4600 ग्रेड पे में आपकी जो तनख्वाह बनती है वो लगभग 60,000 के लगभग बनेगी। मगर दोस्तों जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि डिफरेंट मिनिस्ट्री है यहाँ पर, अलग-अलग सेंट्रल गवर्नमेंट, मतलब एक सेंट्रल गवर्नमेंट के अलग-अलग विभाग हैं इसमें। तो इसके अंदर विदेश मंत्रालय भी आता है, फॉरेन मिनिस्ट्री, और फॉरेन मिनिस्ट्री में स्टेनो ग्रेड सी जा सकते हैं, इसी भर्ती के थ्रू जाते हैं दोस्तों। और जो फॉरेन मिनिस्ट्री होता है उसमें हर 3 साल बाद आपकी फॉरेन में पोस्टिंग होती है, और जब भी आपकी फॉरेन में पोस्टिंग होगी तो आपको फॉरेन अलाउंस मिलेगा। एम्बेसी में जिस भी देश में आपकी जो है मतलब ड्यूटी लगेगी वहाँ पर आपको डॉलर्स में जो है अलग से अलाउंस मिलता है जो कि लाखों में होता है। तो यदि आप इस नौकरी को प्राप्त कर लेते हैं और ख़ासकर इस मिनिस्ट्री को प्राप्त कर लेते हैं तो ये मान लीजिए दोस्तों कि आपकी लाखों में मंथली इनकम जो है वो लाखों में होगी, और ये वाली जो सैलरी है वो तो अलग ही रहेगी। इसके अलावा और भी बहुत सारी फैसिलिटी मिलती हैं। अब आप ये कहेंगे कि हो सकता है कि फॉरेन मिनिस्ट्री में वैकेंसी भी कम हो, क्या और कोई अच्छा तरीका है इससे नौकरी पाने का? बिल्कुल दोस्तों, एक और है जो कैबिनेट सेक्रेटरीट होता है, जो सी एस एस भी बोलते हैं, पूरा सचिवालय वाला जो कैडर है। अगर आप मिनिस्ट्री पा लेते हैं यहाँ पर ग्रुप सी में, तो एस एस यूपीएससी एक एग्ज़ाम कराता है दोस्तों, 5 साल की क्वालिफाई सर्विस कंप्लीट होने के बाद। वहाँ क्या एग्ज़ाम है, यदि आपकी 5 साल की सर्विस कंप्लीट हो गई है तो आप एग्ज़ाम दे सकते हैं एसओ के लिए, यानी कि सेक्शन अफसर के लिए। और सेक्शन अफसर के लिए प्रमोशन किसका होता है, जो कि एसएससी सीजीएल से जाते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर जो ये ग्रुप सी वाले अगर आप लग जाते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट में, मिनिस्ट्री में, खासकर दिल्ली मिनिस्ट्री की बात कर रहा हूँ दोस्तों, तो आप यूपीएससी का एग्ज़ाम वो दे सकते हैं। उसके बाद जो है आपका अगला प्रमोशन, मतलब स्टेनो वाली लाइन से आप पूरी तरीके से चेंज हो जाएंगे और आगे के जो आपके प्रमोशन होंगे वो होगा सेक्शन अफसर, under secretary, deputy secretary, joint secretary, मतलब इस तरीके का जो है सेक्रेटरी वाली लाइन में जो है आप आ जाएंगे। अब आप कहेंगे स्टेनो नहीं आती है और अभी तो कोचिंग वगैरह भी आप नहीं जा सकते, तो ऑनलाइन भी ऐसे बहुत से तरीके हैं, यूट्यूब पे ही आप स्टेनो सीख सकते हैं। एक बार ट्राई तो कीजिए, हज़ारों शिक्षक आपके सामने प्रस्तुत हो जाएंगे। एक बार आपको तैयार होना है, यदि आप ही तैयार नहीं होंगे तो खुद ब्रह्मा भी जो है आपको नहीं सिखा पाएंगे। स्टेनो के लिए अगर आप चाहें तो आज ही से शुरुआत कीजिए। और आप पूछेंगे अब मैं किस में करूं, हिंदी में या इंग्लिश में? देखिए दोस्तों, ये आपके ऊपर निर्भर करता है। वैसे फॉरेन मिनिस्ट्री में जो ज़्यादा डिमांड रहती है वो इंग्लिश स्टेनो की रहती है, मगर यदि आप Uttar Pradesh के लिए भी तैयारी कर रहे हैं तो आप हिंदी में सीखिए।
उससे फ़ायदा ये होगा कि भाई आप जो यूपी की भर्ती निकलेंगी एपीएस वगैरह की, उसके लिए भी आप आवेदन कर सकते हैं, उसमें भी आप स्टेनो क्वालिफाई कर पाएंगे, और जो सेंट्रल गवर्नमेंट की है उसमें भी क्वालिफाई करेंगे। तो हिंदी में आपको फ़ायदा मिल जाएगा। मगर यदि आप डेडिकेटेडली फॉरेन मिनिस्ट्री यानी कि एक्सटर्नल अफेयर के लिए यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको इंग्लिश में करनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, और मैं आपको इसमें स्पीड बता देता हूँ, स्पीड इसमें कितनी चाहिए होगी। इसमें लिखा हुआ होगा स्किल टेस्ट के बारे में जानकारी होगी। स्किल टेस्ट जो है वो आपका होगा 50 मिनट का डी वाले में, और स्टेनो ग्रेड सी वाले में 40 का होगा, 40 मिनट का होगा। इसमें स्पीड ज़्यादा चाहिए होती है, इसमें कम चाहिए होती है। अभी देखते हैं स्पीड के बारे में दे रखा होगा। जी हाँ, यहाँ पर दे रखा है। यदि आप 100 की आपकी स्पीड है, 100 वर्ड पर मिनट, तो आप स्टेनो ग्रेड सी के लिए क्वालिफाई होंगे, और 80 है तो आप ग्रुप डी के लिए। दोनों की कट ऑफ में भी अंतर रहता है शुरुआत में ही। तो जो ग्रेड सी वाले होते हैं उन्हें डायरेक्ट छियालीस सौ ग्रेड पे मिलता है, और जो ग्रेड डी वाले होते हैं उन्हें चौबीस सौ ग्रेड पे मिलता है। ठीक है दोस्तों, तो मुझे लगता है कि अगर आप स्टेनो सीखेंगे तो ये 20 का जो डिफरेंस है, वैसे हो सकता है आपको ये स्पीड देखने में बहुत ज़्यादा लग रही हो जिन लोगों ने स्टेनो कभी नहीं सीखी होगी या जो टाइपिंग की जानते हो। अब ये मान लीजिए कि टाइपिंग में मिनिमम क्वालिफाई स्पीड कितनी होती है। टाइपिंग में मिनिमम क्वालिफाइंग स्पीड होती है दोस्तों 30 की स्पीड, 30 या 35 की, मगर लोगों की 40 भी होती है, 50 भी होती है, 60 भी होती है। हमारी भी अभी 55 से 60 के बीच में है। और यदि हम स्टेनो की बात करें तो स्टेनो में भी ऐसे आपको बहुत से अभ्यर्थी मिल जाएंगे जिनकी 120 होती है, 140 होती है। ये बात करते हैं प्रैक्टिस की। कई लोग ऐसे भी हैं जो चार-चार साल तक स्टेनो सीख रहे हैं मगर नहीं सीख पा रहे, उनका मन ही नहीं है सीखने में। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो एक साल के अंदर स्टेनो भी सीखी और नौकरी भी प्राप्त कर ली। अब आपको देखना है कि आप किस कैटेगरी के अंदर फॉल करना चाहते हैं। कमेंट सेक्शन में मुझे ये बताइएगा दोस्तों कि आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो कि अब स्टेनो सीखने वाले हैं और इस फॉर्म के लिए आवेदन करने वाले हैं। जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में। और दोस्तों यदि आपको अपनी करियर गाइडेंस से रिलेटेड या किसी परीक्षा से संबंधित मुझसे फ़ोन पे बात करनी हो तो उसकी भी सुविधा हमने स्टार्ट कर रखी है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जानकारी मिल जाएगी। जल्द मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।